मेहल की तरह दिखने वाला ये वो घर है जो की बॉलिवुड में हिरोईन बनने के बाद शीदेवी ने खरीदा था अपनी कमाई से उन्होंने पहली जो समपत्य बनाई थी वो ये बंगला है शीदेवी जब मुंबई से चिन्नाई जाती थी तो इसी घर में ठहरा करती थी शीदेवी के निधन के बाद बोनी कपूर ने उनके चिन्नाई वाले बंगले को रिरवेट करवाया है बोनी कपूर और जानवी ने इस घर को शीदेवी का मेमोरियल बना दिया है घर के एक एक कोने में श्रीदेवी की जलक मिलती है श्रीदेवी की बेटी जानवी कपूर ने तुद एक वीडियो के जरीए पूरा घर दिखाया है सबसे पहले तो जानवी ने अपनी मा की समानत का लिविंग रूम दिखाया बेश कीमती, सोफा, पेंटेंग, सजावटी, समान, मूर्तियो फोटो फ्रेम्स और शांडलर से सजा उनका घर पहली ही जलक में किसी महल जैसा दिखता है लिविंग रूम को क्रीम और गोल्डन कलर से सजाया है इस हॉल को श्री देवी के विदेश से लाई साज सज्जा की समानों से सजाया गया है लिविंग रूम के बगल में ही बोनी कपूर को ओफिस है उनके दफ्तर में श्री देवी और परिवार की तस्वीरे सजी है इसके बाद जानवी ने घर का डाइनिंग स्पेस दिखाया यहां नौकुरसी वाला डाइनिंग टेबल लगा है देखा जाए तो खाने की जगा को भी बहुत भव्य लुक दिया गया है घर में कई ऐसी पेंटिंग्स हैं जो खोद श्री देवी ने बनाई थी जानवी ने वो पेंटिंग्स भी दिखाई जो उनकी मा की पहली पेंटिंग है श्री देवी का एक घर दो मंजिल का है घर की सीड़ी को भी इतना रॉयल लुक दिया है कि देखने वाले की आखे चहर जाए श्री देवी के खरीदे सजावट के हर समानों को यहां सजाया गया है सालों से श्री देवी ने कई पेंटिंग्स और कलाकृतिया जमा करके रखी थी और उन सभी को इस घर में लगा दिया गया है जानवी ने घर की आदगार दिवार दिखाते हुए अपना माता पिता की शादी की तस्वीरे दिखाई और कहा कि किसी तरह की सीक्रेट वेडिंग थी जानवी ने एक दिवार पर लगी अपने माता पिता की शादी की तस्वीरे भी दिखाई साथ ही उन्होंने बताया कि उनके माता पिता ने सीक्रेट शादी की थी इसलिए सब इतने तनाव में लग रहे हैं जान्वी कपूर ने अपना बेड्रूम भी दिखाया और बताया कि इसको उनके पिता बोनी कपूर ने डिजाइन किया है पहले एक अमरा श्रीदेवी का हुआ करता था लेकिन अब इसने जान्वी रहती है जान्वी ने ये भी बताया कि ये बंगला कुछ साल पहले पूरा खराब हो गया था लॉकडाउन के दौरान बोनी कपूर यहां आये और पूरे घर को रिनोवेट करवाया पूरा घर जब तयार हो गया तब बोनी कपूर ने इसे तोफ़े के तौर पर बिटिया को दे दिया इस घर में एक ऐसा वाश्रूम है जिसे देख जान्वी को लगता है कि वो क्रीस पहुच कई है उनके घर में इस वाश्रूम को देखने हर के साता है साती जान्वी ने इभी बताया कि उनकी मा ने उन्हें अपने बाश्रूम के दरवाजे पर ताला नहीं लगाने दिया क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि जान्वी वाश्रूम में फोन पर लड़कों से बात करे शीदेवी की याद में जानवी की वाश्रूम में अब भी लोग नहीं लगवा रहा है